आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
यहाँ पर हमें blue whale का जो साइंटिफिक नेम है वो आइडेंटिफाई करना है। तो सबसे पहले देख लेते हैं कि blue whale होती क्या है। असल में ये एक वर्टिब्रेट है जो मैमेलिया क्लास में आता है, मतलब ये एक मैमल है जो पानी में रहता है, एक्वेटिक मैमल। और हम देखते हैं कई मैमल्स के पैर में हूफ नाम का स्ट्रक्चर प्रेजेंट होता है जो ग्राउंड पे मूव करने में इनकी हेल्प करते हैं, और इन्हीं मैमल्स को हम अंगुलेट्स बोलते हैं। और देखा जाता है कि जो हमारी वेल्स होती हैं ये इन्हीं अंगुलेट मैमल्स से इवॉल्व हुई हैं और अब ये एक्वेटिक हैबिटेट के लिए पूरी तरह से इवॉल्व हो चुके हैं, इसीलिए इनमें कोई अपेरेंटली हमें सिमिलैरिटी नहीं दिखाई देती है। तो अगर अपने ऑप्शंस को देखें, पहला हमें दिया हुआ है टेरोपस। टेरोपस असल में इसको हम कॉमनली फ्लाइंग फॉक्स के नाम से जानते हैं, लेकिन ये लार्ज साइज के बैट्स का एक जीनस है, इसीलिए फ्लाइंग फॉक्स के अलावा हम इनको फ्रूट बैट भी बोलते हैं। इसके बाद में हमें मैक्रोपस दिया हुआ है। मैक्रोपस अगेन हम कैंगरू के लिए वर्ड यूज़ करते हैं, कुछ जो बड़े साइज़ के कैंगरू होते हैं उनके लिए ये जीनस होता है। इसके बाद डेल्फाइनस जो हमारा है ये वेल की तरह ही एक सेटेशियन है, यानी एक एक्वेटिक मैमल है, और नॉर्मली हम इसको डॉल्फिन के नाम से जानते हैं। लास्ट में हमें जो बलेनोप्टेरा दिया हुआ है ये जीनस वेल्स का होता है, लेकिन यहाँ पर blue whale की बात की हुई है तो इसको हम स्पीशीज को बलेनोप्टेरा मस्कुलस के नाम से जानते हैं, और ये हमारे लिविंग वर्ल्ड का लार्जेस्ट मैमल होता है। तो यहाँ पर हमें साइंटिफिक नेम आइडेंटिफाई करना था blue whale का, तो हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी बलेनोप्टेरा, या मोर स्पेसिफिकली बलेनोप्टेरा जीनस में मस्कुलस स्पीशीज होती है blue whale की।
क्लास सिक्स से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।